ही शुरुआती शब्दों में कहें तो आप कोई सामान लेके आते हैं कहीं से, मान लीजिए दस रुपये में लाया और इसे आगे आपने बारह रुपये में बेचा, तो दो रुपये का आपने प्रॉफिट कमाया। इसको आप बिजनेस कह सकते हैं क्योंकि इसमें पैसा इन्वॉल्व है, इकोनॉमिक एक्टिविटी है। या आप ये कह सकते हैं कि आपने कोई सामान बनाया, जैसे आप आटा लेके आए, आटा यानी कि फ्लोर, और उससे, उस आटे से आपने कुछ आटे का प्रोडक्ट बना दिया, राइट, जैसे मैदा बना दिया। तो आप जो लेके आए, या फिर आपने गेहूँ लेके आए और उसका आटा बना दिया और उसको बेच दिया, गेहूँ लेके आ गया, वीट लेके आ गया। तो यहाँ जब आप एक सामान ला रहे हैं या एक सामान है आपके पास और उसको आप ऐसा बना रहे हैं जो पब्लिक के यूज़ में हो, यानी जिसको आप प्रोड्यूस कर रहे हो, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, लोगों को दे रहे हो, और ख़ास तौर पे ये लोगों को, पब्लिक के काम आना चाहिए, ह्यूमन नीड्स को सेटिस्फाई करना चाहिए। बिजनेस इसे कहते हैं। अच्छा, बिजनेस प्रॉफिट के लिए भी किया जाता है, कभी-कभी नॉन प्रॉफिट के लिए भी किया जाता है। जैसे यहाँ पर इन्होंने प्रॉफिट दो रुपये कमाया, मान लीजिए एक, एक केजी पे दो कमाया। कई बार प्रॉफिट ज़रूरी नहीं होता है, कई ऐसे काम होते हैं, ओके। लेकिन ध्यान रखिएगा कि बिजनेस का मतलब ही ये होता है कि वो बिजनेस का मेन तात्पर्य यही होता है कि वो ह्यूमन नीड को सेटिस्फाई करेगा, यानी जो सोसाइटी है, समाज, समाज की जो भी ज़रूरत है उसको पूरी करेगा। तो होता यह है कि मान लीजिए ज़रूरत है, एक एग्जांपल देता हूँ, ज़रूरत है और ऐसा समय आया जब टमाटर नहीं उगते, हम टोमेटो का एग्जांपल ले लेते हैं। टोमेटो उस समय उग नहीं रहे हैं या किसी कारण से कमी हो गई है, तो जो नीड है मान लीजिए सौ टमाटर की है और जो अवेलेबल है वो केवल मान लीजिए पचास अवेलेबल है, तो इसका मतलब गैप कितना हुआ इसका, लोगों को सौ चाहिए और मिल रहा है पचास, इसका मतलब पचास का अभी भी गैप है, पचास का अभी भी डिफरेंस है। तो कहीं अगर आप टोमेटो उत्पादक हैं या टोमेटो कहीं ना कहीं से ला सकते हैं या कुछ तरीका अपना सकते हैं कि इन पचास का अगर आप जुगाड़ कर सकें, इन पचास रुपये का आप अवेलेबिलिटी दिखा सकें, ये आपकी एक अपॉर्चुनिटी हो जाएगी, ये आपको एक मौका मिल गया कि जो समाज में, सोसाइटी में टमाटर की कमी है उसको आपने किसी तरीके से पूरा कर दिया। और इसमें आप रिस्क भी ले रहे हैं, आप ऐसी जगह टमाटर उगाने की कोशिश कर रहे हैं जहां टमाटर उगता ही नहीं है और वहां पर आपने रिस्क लिया, तो आप एक तरीके से टमाटर देने की कोशिश कर रहे हैं, इसको आप प्रोडक्ट कह सक-, कह सकते हैं या कोई सर्विसेज दे रहे हैं। ज़रूरी नहीं कि हमेशा कोई प्रोडक्ट ही होगा। जैसे प्रोडक्ट ये सामान हुआ ना, कई बार जैसे हॉस्पिटैलिटी सर्विस है, अगर आप हॉस्पिटैलिटी सर्विसेज देखेंगे, बैंकिंग सर्विसेज देखेंगे, वो सारी सर्विसेज होती हैं, वहाँ पर कोई प्रोडक्ट नहीं होता है। तो ऐसे लोग, इनको हम कहते हैं entrepreneur. ध्यान रखिएगा, इसको, इसको अगर अंग्रेजी में देखा जाए तो ये दिखाई देगा एंटरप्रेन्योर्स, लेकिन इसको बोला जाता है entrepreneur, आखिर में आर नहीं आता है, entrepreneur, न्यो तक छोड़ देते हैं। तो फिर से समझिएगा कि entrepreneur है कौन। entrepreneur वो लोग होते हैं, पहली चीज़ तो वो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं, यानी कि वो किसी के अंडर में काम नहीं काम कर रहे होते, नौकरी नहीं कर रहे होते। ये बड़ा कैलकुलेटेड रिस्क लेते हैं, इसका मतलब ये है इन्हें पता है नुकसान हो सकता है, लेकिन उतना ही उतना ही रिस्क लेते हैं या उतना ही पैसा मान लीजिए लोन लेते हैं या उतनी ज़मीन लेते हैं या कोई भी ऐसा काम करते हैं जिसमें इनको बड़ा बहुत बड़ा नुकसान ना हो जाए। और सबसे बड़ी बात, ये नया, बिल्कुल नया नॉवल जिसे कहेंगे न्यू या नॉवल आइडिया लेके आते हैं। जो चीज़ ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है उस पर काम करना एंटरप्रेन्योरशिप नहीं कहलाई जाएगी। अगर कोई भी बिजनेस ये कर रहे हैं और उसमें ये नई चीज़ या नई सोच, नया अंदाज लेके आ गए, जो जिसको किसी ने कभी सोचा भी नहीं था कि ये भी अंदाज हो सकता है, ऐसे को हम entrepreneur कहते हैं, राइट। अब आप देखिए, हर एक आदमी जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, यानी कि अगर मान लीजिए एक दुकानदार है, तो उसको आप कहेंगे कि ये entrepreneur है? नहीं कहेंगे इसको। कैसे? जब तक ये दुकानदार केवल इसके पास सामान रखा हुआ है, ग्राहक आते हैं, ये इसे बेच देता है, तो ये entrepreneur नहीं है, ये केवल एक शॉपकीपर है। लेकिन अगर यही पे ये जो शॉपकीपर है कुछ नया अंदाज लेके आता है, जैसे ये इसकी होम डिलीवरी कर, कराने लग जाए, या कुछ अपना प्रोडक्ट बांध के देने लग जाए, या कुछ और नई चीज़ें इसमें, इसमें ले आए, तब हम ये कहेंगे कि शॉपकीपर entrepreneur है। केवल चीज़ों को खरीदना और बेचना नहीं है, इसमें नए आइडियाज़, नई सोच और नई तकनीक अगर किसी ने लगाया है तो हम उसे कहेंगे कि वो entrepreneur है। अब entrepreneur, जैसे हमने देखा कि वो आदमी या वो इंसान, वो औरत, वो लेडी जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद एम्प्लॉयमेंट करती है, खुद अपना और एक रिस्क लेके एक नया बिजनेस शुरू करती है, एक नया काम शुरू करती है और करता है, ऐसा काम शुरू करता है जो बिल्कुल नया हो, जो बिल्कुल नॉवल हो, उसमें आइडिया नया हो। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि स्विगी या जोमैटो, ये क्यों बता रहा हूँ क्योंकि सब जिसको जानते हैं। अगर किसी ने कभी भी नहीं सोचा था कि हम क्या करते थे, खाना खाने के लिए सब लोग जाते थे शॉप पे, ठीक।
अब हमें पता है कि शुरुआत में अगर ये होम डिलीवरी कर रहे होते थे, ये अगर दुकान वाले, तो ये आपको चार्ज कर देते हो, कहते थे मिनिमम पाँच सौ रुपये से कम अगर आप ऑर्डर करोगे तो हम आपको नहीं देंगे, जैसे डोमिनोज वगैरह करते थे। यही आइडिया किसी ने लगाया कि ऐसा है, अगर कोई पाँच रुपये का भी सामान खरीद रहा है तो क्यों ना हम ऐसा बिजनेस शुरू करें कि हमारा काम यही होगा, यहाँ से सामान उठाना, यहाँ देना और पैसे ले लेना। तो केवल सामान मतलब खाने को उठा के यहाँ देने को एक बहुत बड़ा बिजनेस बना लिया और बिल्कुल तकनीक कि उसमें एक मोबाइल ऐप इन्होंने किया और आप ट्रैक कर सकते हैं कि कहाँ से कहाँ तक आप, आपका खाना पहुँचा है, कितने का खाना है, उसमें आपको तमाम तरह के कूपन मिल जाते हैं, सस्ता खाना मिल जाता है। मतलब उसी दुकान पे नॉर्मल जाएंगे तो सौ रुपये का खाना मिल रहा है और अगर आप स्विगी या जोमेटो से कर रहे हैं तो आपको पचास का मिल रहा है। तो ये एक नई तकनीक लेके आए, है ना। ध्यान रखिएगा कि नया आइडियाज़, नई सोच, entrepreneur कभी भी किसी भी बिजनेस में एक नई चीज़ डालता है। वो नई चीज़ क्या हो सकता है? हो सकता है वो नई नई वैरायटी ले आए, ऐसी वैरायटी जो कभी आई ना हो उस प्रोडक्ट में, या सर्विसेज ले आए। जैसे मैंने ये बताया कि ये जो सर्विस है, खाना बस ले के पहुंचाने की सर्विस, ये कभी किसी ने सोची नहीं थी। होम डिलीवरी लोगों ने सोचा था, लेकिन इस तरीके से नहीं सोचा था कि फटाफट हो जाएगा। आप एक मोबाइल ऐप पे एक खाना ऑर्डर करेंगे और आधे घंटे में आपके घर पहुंच जाएगा। या आप कहें कि भाई क्रेडिट सर्विस, कि भाई चलो यहाँ से खाना ले लो, यहाँ पर आके पैसा कैश ऑन डिलीवरी देंगे, क्रेडिट कैश ऑन डिलीवरी हो गया, या जो भी और तरीके हो गए। नए मार्केटिंग के आइडियाज़ की अगर आप अगर स्विगी आई इट करेंगे या किसी बैंक, मान लीजिए आई सी आई सी आई सी आई बैंक से पे करेंगे तो आपका पचास प्रतिशत पैसा कम हो जाएगा। तो नए ये आपको मार्केटिंग आइडियाज़ है। और कॉस्ट रिडक्शन, पैसा कैसे कम हो। पहले क्या होता था, आप लोग यहाँ से यहाँ तक जाते थे, है ना, टाइम वैसा मनी सब खर्च करते थे, और इन लोगों को भी क्या है, आपका पूरा इंतजाम करना पड़ता था, दुकानदार को या फिर किसी होटल वाले को क्या करना पड़ता था, होटल में वो बैठा है, ठीक, और आप चार आठ लोग बैठे हैं, आपका बर्तन, आपका हाथ वगैरह हाथ वगैरह धुलाना, उसको फ़ैन चला रहा है, वो एसी चला रहा है, वो सब पैसे उसके भी बच रहे हैं। बस एक छोटी सी शॉप खोल ले, अच्छा खाना बना दे और उसकी भी वाई वाई हो जाएगी। तो कॉस्ट रिडक्शन का भी एक आइडिया हो गया ये। तो ये इसे हम entrepreneurship कहते हैं।